कहते हैं कि पढ़ने की कोई उम्र नहीं होती। ऐसा ही कुछ साइकोलॉजी में Master digree करने वाले मध्य प्रदेश के IAS गिरीश शर्मा ने कर दिखाया। उन्होंने सर्विस ज्वाइन करने के करीब 20 साल बाद यूजी के बाद साइकोलॉजी में पोस्ट ग्रेजुएट की digree ली। वहीं digree लेने के बाद शर्मा बोले कि परीक्षा देना बहुत टफ था, लेकिन इग्नू के माध्यम से संभव हो सका। कोर्स मटेरियल बहुत अच्छा था, पूरा ध्यान से पढ़ने के कारण digree पूरी हो सकी। यूजी के बाद एमपीपीएससी की तैयारी शुरू कर दी थी। सर्विस लगने के बाद पढ़ाई की तरफ ध्यान नहीं गया, लेकिन मन में था कि पहले पीजी और फिर P.hd करना है और अब साइकोलॉजी में P.hd करना चाहता हूं। हालांकि उन्होंने कैमरे के सामने में आने से मना कर दिया। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय इग्नू के 35वें दीक्षांत समारोह में मंगलवार को IAS गिरीश शर्मा को Master digree की उपाधि दी गई। देश भर में करीब 3 लाख के साथ भोपाल में 2801 उपाधि दी गई। इसके साथ ही इग्नू इस साल में संगीत में ऑनर्स के कोर्स भी शुरू करने जा रहा है। मंगलवार कार्य के दौरान छह सौ उनचास Master digree, पाँच सौ छिहत्तर यूजी खबर और पाँच हजार एक सौ छियानवे सर्टिफिकेट प्रोग्राम सहित अन्य प्रोग्राम संपन्न हुए। कार्यक्रम की शुरुआत इग्नू नई दिल्ली से शिक्षा कौशल विकास एवं उद्यमशीलता भारत सरकार मंत्री धर्मेंद्र प्रधान शामिल हुए। इसका लाइव प्रसारण 32 क्षेत्रीय केंद्रों पर आयोजित किया गया। यहाँ पर मंगलवार को उपाधियां भी दी गई। भोपाल स्थित क्षेत्रीय केंद्र पर आयोजित दीक्षांत समारोह में विशिष्ट अतिथि के तौर में विक्रम विश्वविद्यालय के उज्जैन के कुलपति प्रोफेसर अखिलेश कुमार पांडे उपस्थित रहे। digree पाने वाले अधिकांश ऐसे लोग रहे जिन्होंने किसी न किसी कारणवश बीच में पढ़ाई छोड़ दी और उसे पूरा किया है। कार्यक्रम का दिल्ली से सभी 32 केंद्रों पर लाइव प्रसारण किया जा रहा था। बोल और सुन नहीं पाने वालों के लिए भोपाल सेंटर पर लाइव प्रसारण को साइन भाषा के माध्यम से समझाया गया। इस कार्यक्रम को यूट्यूब में भी प्रसारित किया जाएगा। वहीं लाइव के दौरान नेटवर्क के कारण कुछ रुकावटें भी रही।